नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
लालू यादव दस महीने बाद फिर गए जेल। पशुपालन घोटाले के पांचवें और अंतिम मामले में भी बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री सह राष्ट्रीय जनता दल सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव दोषी करार दिए गए हैं। इनके साथ चौहत्तर अन्य लोग भी दोषी करार पाए गए। वहीं इस मामले में 24 आरोपी को सीबीआई के स्पेशल कोर्ट ने बरी भी कर दिया है। दोषी करार दिए जाने के बाद लालू यादव अब जेल भेजे गए। करीब दस महीने पर लालू यादव जेल गए हैं। इस मामले में कुल निन्यानवे आरोपियों के खिलाफ सुनवाई हुई। Ranchi के डोरंडा कोषागार से एक सौ उनचालीस करोड़ रुपए की अवैध निकासी मामले में मंगलवार को सुनवाई हुई। मौसम विभाग ने उन्नीस फरवरी को बारिश की संभावना जताई है। इस दौरान राज्य के एक दो स्थानों पर हल्के से मध्य दर्ज की बारिश होने की संभावना है। वहीं बीस फरवरी को आंशिक बादल के साथ गर्जन वाले बादल भी बन सकते हैं। इसके बाद आसमान साफ रहने की संभावना जताई गई है। राजधानी Ranchi सहित राज्य के कई जिलों में ठंड का प्रकोप अब भी जारी है। रविवार को राजधानी Ranchi के अतिरिक्त पलामू, बोकारो, गोड्डा, साहिबगंज, गढ़वा व गिरिडीह का न्यूनतम तापमान 10 डिग्री सेल्सियस से नीचे रहा है। Jharkhand के सभी अस्पतालों में लागू होगा हॉस्पिटल मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम। सरकारी स्वास्थ्य केंद्र और अस्पतालों को निजी अस्पतालों की तर्ज हाईटेक बनाया जा रहा है। इसके तहत Ranchi सदर अस्पताल में हॉस्पिटल मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम लागू करने की तैयारी चल रही है। आंशिक रूप से इसे लागू भी कर दिया गया है। यह ऐसी व्यवस्था है जिसमें अस्पताल में आने वाले हर मरीज का ईएचआर और ईएमआर अगले नौ सालों तक अस्पताल के सर्वे में सहेज कर रखा जाएगा। इससे मरीज, उनके परिजन और डॉक्टर को इलाज में सहूलियत होगी। जेएसएससी सीजीएल के आवेदन की तारीख बढ़ी। Jharkhand सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2021 का ऑनलाइन आवेदन देने की तिथि बढ़ गई है। अब 21 फरवरी की मध्यरात्रि तक आवेदन पत्र भरे जा सकेंगे। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन तिथि Jharkhand High court के अंतरिम आदेश के आलोक में संशोधित की गई। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग के परीक्षा नियंत्रक की ओर से आवश्यक सूचना भी जारी कर दी गई है। जारी सूचना के अनुसार 21 फरवरी की मध्यरात्रि तक ऑनलाइन आवेदन जमा होंगे। Jharkhand के आंगनवाड़ी सेविकाओं के लिए नियमावली बनाने की चल रही प्रक्रिया। Jharkhand की करीब अड़तीस हजार आंगनवाड़ी सेविका, लघु सेविका और सहायिका के लिए जल्द ही खुशखबरी आने वाली है। Jharkhand सरकार इनके लिए सेवा शर्त नियमावली तैयार करने में जुट गई है। मुख्यमंत्री hemant सोरेन ने इसकी तैयारी करने का निर्देश दिया है। दो माह में नियमावली बनाने की उम्मीद है। झामुमो विधायक सुदिव्य कुमार सोनू आंगनवाड़ी सेविकाओं और सरकार के बीच मध्यस्थता कर रहे हैं। आंगनवाड़ी सेविका के साथ वह कई दौर की बैठक भी कर चुके हैं। उनकी बातों पर एक रिपोर्ट बनाकर मुख्यमंत्री को सौंपेंगे। इधर महिला एवं बाल विकास विभाग द्वारा इसकी तैयारी की जा रही है।
रामगढ़ में भीषण सड़क दुर्घटना, चार की मौत। रामगढ़ जिला अंतर्गत Ranchi पटना मुख्य मार्ग के पटेल चौक पर मंगलवार को भीषण सड़क दुर्घटना हुई। इस सड़क दुर्घटना में चार लोगों की मौत हो गई, जबकि एक गंभीर रूप से घायल हो गया। इस घटना के बाद मौके पर अफरा तफरी का माहौल उत्पन्न हो गया है। Ranchi की ओर से आ रहे अनियंत्रित चौहत्तर चक्के वाली ट्रेलर ने रामगढ़ के पटेल चौक पर शक्ति फ्यूलर्स के समीप दो मोटरसाइकिल व तीन छोटे वाहन को अपनी चपेट में ले लिया। काफ़ी रफ्तार से आ रही ट्रेलर के दस चक्का वाले इंजन व केबिन अनियंत्रित होकर Ranchi की ओर जा रही महिंद्रा एक्सयूवी पलट गया। हिंडाल्को के खिलाफ जेएमएम का धरना प्रदर्शन। हिंडाल्को कंपनी में स्थानीय लोगों को रोजगार मुहैया कराने एवं कंपनी के शोषण के खिलाफ Jharkhand मुक्ति मोर्चा जिला अध्यक्ष मोजमिल अहमद की अगुवाई में कंपनी के मुख्य द्वार में धरना प्रदर्शन किया गया। इस दौरान कंपनी के अड़ियल रवैया पर झामुमो नेताओं ने नाराजगी जाहिर की है। इस मौके पर झामुमो जिला अध्यक्ष मोजमिल अहमद ने कहा कि हिंडाल्को कंपनी लगातार यहां के स्थानीय लोगों का शोषण करते आ रही है, जिसे अब कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। उन्होंने कहा कि हिंडाल्को कंपनी शहर के बीचों बीच बने डंपिंग यार्ड और रोपवे को यथाशीघ्र हटाने का कार्य करे, नहीं तो आंदोलन का रूप और बड़ा होगा। साथ ही यहां के स्थानीय निवासियों को पचहत्तर फीसदी रोजगार देने का कार्य करे। चतरा में घूस लेते पंचायत सेवक केदार साव गिरफ्तार। चतरा जिला अंतर्गत सिमरिया क्षेत्र स्थित सबानो पंचायत के पंचायत सेवक केदार साव को तीन हजार रुपये घूस लेते भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो की टीम ने रंगे हाथों गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार स्वयंसेवक को एसीबी की टीम अपने साथ हजारीबाग ले गई। गिरफ्तार पंचायत सेवक पर पीएम आवास योजना में घूस लेने का आरोप है। सातवीं जेपीएससी के संशोधित परिणाम में एक हजार चौवालीस नए अभ्यर्थी होंगे चयनित। Jharkhand High court में सातवीं जेपीएससी की प्रारंभिक परीक्षा में आरक्षण देने के खिलाफ दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान जेपीएससी ने कहा कि प्रारंभिक परीक्षा का संशोधित परिणाम जल्द जारी किया जाएगा। इसमें एक हजार चौवालीस नए अभ्यर्थियों के नाम शामिल किए जाएंगे। यह जानकारी देते हुए जेपीएससी ने अदालत से संशोधित परिणाम जारी करने की अनुमति भी मांगी है। इस पर chief justice doctor Ravi Ranjan और जस्टिस एस एन प्रसाद की अदालत ने कहा कि पहले ही जेपीएससी ने अपनी गलती स्वीकार कर ली, अब एक बार गलती हो गई तो इसे सुधारा जाना चाहिए और संशोधित रिजल्ट जारी किया जाना जरूरी है। Jharkhand में कोरोना के एक सौ सत्तावन नए केस मिले हैं, जबकि दो सौ अंठानवे मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कुल एक्टिव केस की संख्या चौदह सौ इक्यासी है। भारत में उनतीस हज़ार आठ सौ अंठानवे नए केस मिले, जबकि अस्सी हज़ार छः सौ अंठावन मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन लाख सड़सठ हज़ार चार सौ पैंतालीस है।
चतरा में 80 दिनों से नहीं हुआ मनरेगा मजदूरों का भुगतान। रोजगार की गारंटी है लेकिन मजदूरी की नहीं। बता दें, मनरेगा के तहत प्रखंड में मजदूरों को रोजगार तो मिल रहा है लेकिन मजदूरी नहीं। गिद्धौर प्रखंड में पिछले 80 दिनों से मनरेगा मजदूरों को उनकी मजदूरी नहीं मिली है। मजदूरों के लिए परिवार का भरण पोषण करना मुश्किल हो गया है, जिसके कारण मजदूरों का मनरेगा से मोह भंग हो रहा है। परिणाम स्वरूप मजदूरों की सक्रियता कम हो रही है। बता दें, प्रखंड अंतर्गत कुल 1850 योजनाएं संचालित हैं, जिसमें प्रतिदिन औसतन साढ़े चार सौ से साढ़े पाँच सौ मजदूर काम करते हैं। रेलवे स्टेशन और एयरपोर्ट पर बढ़ने लगी यात्रियों की संख्या। कोविड संक्रमित मरीजों की संख्या में कमी आने के साथ अब रांची एयरपोर्ट और रांची स्टेशन पर यात्रियों की संख्या में बढ़ोतरी दर्ज हुई है। यह संख्या दोगुनी हुई है। एयरपोर्ट पर रोजाना 4500 यात्रियों का आवागमन है। पहले यह संख्या घटकर 2500 तक पहुंच गई थी। कई विमानों को तो यात्री भी नहीं मिल रहे थे, इसलिए कुछ विमान अपनी उड़ान रद्द रखे थे। Jharkhand में शराब की कीमत बढ़ाए बगैर राजस्व बढ़ाने का सुझाव। Jharkhand में उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग को Chhattisgarh state marketing corporation limited ने अपने सुझाव से अवगत करा दिया है। इसमें बगैर रेट बढ़ाए राजस्व बढ़ाने का प्रस्ताव है। Chhattisgarh state marketing corporation limited ने तमाम सुझावों से संबंधित एक प्रेजेंटेशन उत्पाद मंत्री की अध्यक्षता में बनी Jharkhand सरकार की टीम के सामने रखा। छत्तीसगढ़ स्टेट मार्केटिंग कॉरपोरेशन ने अवैध मदिरा के निर्माण, परिवहन, क्रय विक्रय, सेवन आदि से संबंध में सख्त कानूनी प्राविधान लाने के लिए अधिनियम की धाराओं में संशोधन का परामर्श दिया है। होटवार जेल से रिम्स पहुंचे लालू प्रसाद यादव। चारा घोटाले के सबसे बड़ी तीन सौ उनचालीस करोड़ रुपए के अवैध निकासी मामले में दोषी करार दिए गए बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव होटवार जेल से रिम्स पहुंच गए हैं। 21 फरवरी को उन्हें सजा सुनाई जानी है। लालू तब तक यहीं रहेंगे। सीबीआई के स्पेशल कोर्ट ने लालू की तबीयत खराब होने के नाते उनके वकील की अर्जी पर उन्हें रिम्स में डॉक्टरों की निगरानी में रहने की इजाज़त दी है। लोहरदगा में पुलिस नक्सलियों के बीच मुठभेड़। Jharkhand में लोहरदगा के पेशरार प्रखंड क्षेत्र के बुलबुल नारायणपुर जंगल में प्रतिबंधित नक्सली संगठन भाकपा माओवादी और पुलिस के बीच मंगलवार को एक बार फिर मुठभेड़ हुई। इस मुठभेड़ में दोनों ओर से करीब अढ़ाई सौ चक्र गोलियां चलाने की सूचना है। जानकारी के मुताबिक भाकपा माओवादी भूख और प्यास से छटपटा रहे हैं, इसी वजह से वह लोग जंगल से निकलना चाह रहे हैं। पुलिस की ओर से अभियान लगातार चलाया जा रहा था। उसी दौरान नक्सली बुलबुल के नारायणपुर जंगल के रास्ते से निकलना चाह रहे थे। इसी दौरान पुलिस की दूसरी पार्टी से उनका मुठभेड़ हो गया।
सिमडेगा से पचहत्तर लाख के गांजा के साथ दो गिरफ्तार। सिमडेगा जिला अंतर्गत ठेठई टांगर पुलिस ने पचहत्तर लाख कीमत के गांजे के साथ दो तस्कर को गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है। वाहन चेकिंग के दौरान दो इंटरनेशनल गांजा तस्करों को ठेठई टांगर थाना पुलिस टीम ने एक सौ उनचास किलो 400 ग्राम गांजा की खेप को कमांडर जीप समेत पकड़ लिया। उड़ीसा से Jharkhand बिहार के रास्ते नेपालगंज ले जाया जा रहा था। राज्यपाल और मुख्यमंत्री ने रामगढ़ हादसे पर दुख प्रकट किया। राज्यपाल और मुख्यमंत्री ने एनएच पर पटेल चौक के पास हुई सड़क दुर्घटना में मृत लोगों के प्रति गहरा दुख व्यक्त किया है। उन्होंने परमात्मा से दिवंगत आत्माओं को शांति प्रदान कर शोक संतप्त परिवारों को दुख की घड़ी को सहन करने की शक्ति देने की प्रार्थना की और दुर्घटना में घायल हुए लोगों के शीघ्र स्वास्थ्य लाभ की कामना की। दूसरी ओर Jharkhand विधानसभा के अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो ने कहा कि सड़क दुर्घटना की यह खबर अत्यंत हृदय विदारक है। उन्होंने दिवंगत आत्माओं को शांति प्रदान करने की ईश्वर से प्रार्थना की है। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.